Hi friends, this is Poonam Kashyap, welcome to my channel history made simple. तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो, बट उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो चलिए देखते हैं पहला सवाल, निम्नलिखित किस चैत्य का निर्माण सातवाहन काल में नहीं हुआ था? A Nagarjuna Konda, B Nashik, C Karle और डी कन्हेरी। तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A Nagarjuna Konda, क्योंकि ये सातवाहनों के बाद इक्ष्वाकु वंश के समय इसका विस्तार हुआ था। इक्ष्वाकु वंश, आ, मैं लिख देती हूँ इक्ष्वाकु वंश। तो फ्रेंड्स आप लोग याद रखिएगा। और इसका नाम जो है वो महायान बौद्ध धर्म के दक्षिण भारतीय गुरु नागार्जुन के नाम पर ही रखा गया था और इनके नाम पर एक हिल भी है, नागार्जुन हिल। तो ये आप लोग नोट कर लीजिएगा, थोड़ी एक्स्ट्रा जानकारी मैंने आप लोगों को दे दी इसके बारे में। चलिए अगला देखते हैं, निम्न पर विचार कीजिए। पहला है विदिशा का गरुड़ ध्वज, दूसरा अजंता का नया चैत्य मंदिर, तीसरा नासिक तथा कार्ले के चैत्य और चौथा भाजा का चैत्य एवं बिहार। निम्न में से कौन से शुंगकालीन हैं, हमें ये बताना है फ्रेंड्स। तो इसमें जो है पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा ये सभी शुंगकालीन हैं, तो ऑप्शन नंबर सी होगा इसका सही। और इसके बारे में मैं थोड़ा आप लोगों को बता देती हूँ। जो विदिशा का गरुड़ ध्वज है, ये वाला गरुड़ ध्वज है, वो एक विष्णु मंदिर के सामने है और इस इसे हिलियोडोरस स्तंभ भी कहा जाता है, क्योंकि जो हिलियोडोरस था वो एक ग्रीक था जिसने वैष्णव धर्म अपनाया था और उसी ने इस इसकी स्थापना करवाई थी। तो इसे याद रखिएगा आप लोग, विदिशा का गरुड़ ध्वज जो है वो हिलियोडोरस का स्तंभ ही है। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। चलिए अगला देखते हैं। सातवाहन शासकों ने अपने अभिलेख किस भाषा में खुदवाए? ए पाली, बी प्राकृतिक और सी संस्कृत और डी तमिल। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी प्राकृत। चलिए अगला देखते हैं। ये थोड़ा क्वेश्चन को मैं करेक्शन कर देती हूँ, यहाँ पे नहीं नहीं होगा, ठीक है। तो निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुम्मिलित है, हमें ये बताना है। तो फ्रेंड्स इसमें मैं आपको बता दूं कि ये सारे के सारे ही सुम्मिलित है। पाशुपत संप्रदाय का लकुलीश, लिंगायत संप्रदाय का वासव, कापालिक और कालामुख का अघोरजन्य और नागपंथ संप्रदाय का गोरखनाथ। ये आप लोग याद रखिएगा, ये सारे के सारे ही सही है। चलिए अगला देखते हैं। किस यूनानी शासक ने भारत के कुछ क्षेत्र को जीतकर तक्षशिला को राजधानी बनाया था? ए डेमेट्रियस द्वितीय, बी यूक्रेटाइट्स, सी मिनांडर और डी डेमेट्रियस तृतीय। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यूक्रेटाइट्स। चलिए अगला देखते हैं।
निम्न में से कौन सा कथन मिनांडर के लिए असत्य है? पहला है, यह डेमेट्रियस कुल का था। दूसरा, इसने भारत में यूनानी सत्ता को स्थापित स्थायित्व प्रदान किया। तीसरा, बौद्ध साहित्य में यह मिलिंद नाम से प्रसिद्ध था। और चौथा, संभवतः इसे बौद्ध धर्म उपगुप्त ने दीक्षा दी थी। तो जो असत्य है फ्रेंड्स वो है हमारा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि बौद्ध धर्म उपगुप्त ने इसे नहीं दी थी। उपगुप्त ने जो है अशोक को दीक्षा दी थी। हम लोगों ने पिछले चैप्टर में पढ़ा हुआ है, अशोक को दीक्षा दी थी, आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगला देखते हैं। निम्न में से किसके विवरण से पता चलता है कि यूनानियों ने गंगा नदी और पाटलिपुत्र तक आक्रमण किया? A Pliny, B Strabo, C Megasthenes और डी नागसेन। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी स्ट्रेबो। अगला है, निम्न में से किसके समय से सिक्कों पर राजाओं का नाम व तिथियां उत्कीर्ण की जाने लगी? ए शकों के समय, बी यूनानियों के समय, सी कुषाणों के समय और डी गुप्तों के समय। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यूनानियों के समय। चलिए अगला देखते हैं। निम्न में से किस यूनानी शासक के सिक्कों पर धर्म चक्र का चिन्ह मिलता है? ए डेमेट्रियस प्रथम, बी डेमेट्रियस द्वितीय, सी यूक्रेटाइड्स और डी मिनांडर। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मिनांडर। अगला है, जब भारत में सर्वप्रथम यवनों का आक्रमण हुआ तो उस वक्त मगध पर किस वंश का शासन था? ए शुंग वंश, बी कण्व वंश, सी नंद वंश और डी मौर्य वंश। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नंद वंश। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, ये पूछा ही पूछा जाता है, देख लीजिए आप लोग। कथन कारण है, पहला है विम कडफिसेस शैव धर्म का अनुयायी था और कारण है विम कडफिसेस की मुद्राओं पर शिव व नंदी के चित्र मिलते हैं। तो फ्रेंड्स ये दोनों सही है और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी है। तो अगर इस क्वेश्चन को ट्विस्ट करके भी पूछा जाएगा और अगर आप लोग ये याद रखोगे तो आप इसका जवाब दे पाओगे। तो ये जो है ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, ए तथा आर दोनों सत्य है तथा आर ए की सही व्याख्या भी करता है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है, भारतीयों ने यूनानियों से क्या सीखा? ए कला, बी विज्ञान, सी मुद्रा और डी ये सभी। तो सही आंसर हो जाएगा ये सभी। अगला है, निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं, हमें ये बताना है। तो पहला है, गौतमी पुत्र शतकर्णी ने निर्धनों, निर्बलों एवं दुखी लोगों की उन्नति पर विशेष ध्यान दिया, ये सही है। दूसरा है, गौतमी पुत्र शतकर्णी वैदिक धर्म का अनुयायी था, ये भी सही है, दोनों सही है। तीसरा है, गौतमी पुत्र शतकर्णी बौद्ध धर्म का अनुयायी था, ये सत्य नहीं है। नेक्स्ट है, गौतमी पुत्र शतकर्णी उच्च कोटि का विजेता था, ये भी सही है। तो फ्रेंड्स हमारा जो ऑप्शन नंबर बी होगा इस हिसाब से सही हो जाएगा। और मैं इसके बारे में कुछ बता दूं, ये तेईसवां राजा था सातवाहनों का, आप लोग याद रखिएगा, तेईसवां राजा था ये सातवाहनों का।
और एक बात इसके बारे में, इसने जो है वेंकटक स्वामी की उपाधि धारण की थी और इसने वेंकटक नाम से ही एक नगर भी बसाया था नासिक जिले में। ठीक है, आप लोग नोट कर लीजिएगा, नासिक जिले में वेंकटक स्वामी के ना आ, मतलब इसने वेंकटक स्वामी की उपाधि धारण की थी और इसी नाम से इसने एक नगर भी बसाया था नासिक जिले में। ये आप लोग नोट कर लीजिएगा, ये बोनस है आप लोगों के लिए। चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित शुंग वंश के शासकों को क्रमानुसार लगाइए। पहला है सुज्येष्ठ, दूसरा ओडक, तीसरा वसुमित्र, चौथा घोष। तो फ्रेंड्स इसका जो सही क्रम हो जाएगा वो होगा ये पहला सुज्येष्ठ हो जाएगा, दूसरा वसुमित्र, तीसरा ओडक और चौथा हो जाएगा घोष। तो इस हिसाब से हमारा ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो सही हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। किस शक शासक ने सिक्कों में खुद को राजा कहकर संबोधित किया है? A Nahapana, B Menander, C Demetrius, D Eucratides. तो इसका सही आंसर हो जाएगा friends option number A Nahapana. चलिए अगला देखते हैं। किस शक शासक ने काठियावाड़ के अर्धशुष्क क्षेत्र की प्रसिद्धि सुदर्शन झील की मरम्मत कराई? ए नहपान, बी रुद्रदामन प्रथम, सी रुद्रदामन द्वितीय और डी काद कादर कादरमक। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में सुदर्शन झील को लेके, तो आप लोग इसे नोट कर लीजिएगा। रुद्रदामन प्रथम इसका सही आंसर होगा। चलिए अगला देखते हैं। रुद्रदामन द्वारा जारी किया गया जूनागढ़ अभिलेख किस भाषा में है? ए प्राकृत, बी ब्राह्मी, सी संस्कृत और डी अर्धमगधी। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी संस्कृत। चलिए अगला देखते हैं। कथन कारण है, शतकर्णी प्रथम वैदिक धर्म का अनुयायी था, सही है। दूसरा है, शतकर्णी प्रथम ने अश्वमेघ एवं राजसूय आदि यज्ञों का अनुष्ठान किया था, तो ये भी सही है और व्याख्या भी कर रहा है फ्रेंड्स दोनों, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा इसका सही हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। पल्लव शासक गोंदो फडणवीस के विषय में जानकारी का प्रमुख स्रोत तख्ते बही अभिलेख किस भाषा में है? A Sanskrit, B Prakrit, C Kharosthi और डी ब्राह्मी। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी खरोष्टी। अगला है, पल्लव शक्ति का वास्तविक संस्थापक कौन था? ए माउस, बी मिथेडेट्स प्रथम, सी मिथेडेट्स द्वितीय और डी कुजुल कडफिसेस। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मिथेडेट्स प्रथम। अगला है, ईसाई धर्म प्रचारक सेंट थॉमस की हत्या किस स्थान पर की गई थी? तो पहला ऑप्शन है मद्रास, दूसरा तक्षशिला, तीसरा म्यालपुर और चौथा नासिक। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी म्यालपुर, और ये मद्रास में ही था। ठीक है, आप लोग नोट कीजिएगा। तो अगर म्यालपुर अगर ना हो ऑप्शन में, अगर मद्रास हो तो आप लोग मद्रास को ही टिक करेंगे। चलिए अगला देख लेते हैं।
निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है, हमें ये बताना है फ्रेंड्स। तो पहला है नौरा किन्नौर, ये बंदरगाह और स्थान दिए हुए हैं, नौरा किन्नौर ये सही है। दूसरा है टिंडिस पोन्नानी, ये भी सही है। नेलसिडा आधुनिक तमिलनाडु, ये फ्रेंड्स गलत है। और आखिरी है बंदर चेर राज्य का बंदरगाह, ये भी सही है। तो ये वाला जो होगा सही हो जाएगा इस हिसाब से। और फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। होप आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और हाँ, नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबाइए, मैं ऐसे ही आती रहूँगी आप लोगों के लिए back to back question answers लेके। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Till then tata, bye bye, take care.